दर्शकों, जन्म पत्री के अंदर हमारा जन्म लग्न और जन्म राशि दोनों ही हमारे व्यक्तित्व पर बहुत ज़्यादा प्रभाव डालते हैं। इसीलिए हम लोग एक श्रृंखला आपके लिए लेके आ चुके हैं, जिसके अंतर्गत हम लगन और राशि दोनों को मिलाकर ही आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है, व्यक्तिगत क्या स्थितियाँ चेंज होती हैं, यानी पर्सनैलिटी पर पड़ने वाले प्रभाव और जीवन की महत्वपूर्ण घटनाएँ, इससे संबंधित ही ये वीडियो भी है और अन्य बहुत सारी वीडियो हैं सभी लग्न और उनकी राशियों से मिलाकर कॉम्बिनेशंस को लेकर। तो आइएगा हमारे इस प्लेलिस्ट पर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा। अब इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं astrologer Shailesh Jain आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। दर्शकों, कर्क लग्न है और मेष राशि है। इस कॉम्बिनेशन के कारण दर्शकों एक चीज़ बहुत ज़्यादा हो जाती है आपकी पर्सनैलिटी के अंदर, वो यह है दर्शकों कि कहीं ना कहीं आप हर बात को लेके बहुत ही ज़्यादा चिंतित रहते हैं। अब देखिए, चिंतित रहना कई बार बहुत ज़्यादा नेगेटिव वर्ड लगता है दर्शकों, कहने का मतलब बहुत ज़्यादा अलर्ट रहते हैं, और ख़ासकर किन बातों के लिए, अपने रिलेशनशिप्स के लिए। देखिए, आप कहीं ना कहीं बचपन से यानी यंग एज से आप अपनी मित्रता को लेके भी बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा अलर्ट रहते थे कि मेरा मित्र कहीं और जाकर मेरी बुराई तो नहीं कर रहा। ये बात आगे बढ़ते बढ़ते अगर प्रेम संबंध हुए तो वहाँ पर भी अप्लाई होती है। इसके कारण कभी-कभी आपके जीवन में ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न हो जाती हैं कि जो आपके साथ व्यक्ति रहता है ना, चाहे वो आपका मित्र हो, चाहे वो रिलेशनशिप स्टेटस वाला व्यक्ति हो या फिर आपका जीवन साथी, कभी-कभी आप उन पर कुछ इस तरह का व्यवहार डाल देते हैं जो कि एक शक की तरह दिखता है। मैं जानता हूँ आप शक कर नहीं रहे हैं, अपने रिलेशनशिप को बचाने के लिए ही ये सारी बातें आपके मन में आ रही हैं, परंतु सामने वाले का भी तो सोचिए, क्योंकि कर्क लगन और मेष राशि होती क्या है, आपको इमोशन से भर देती है और जोश से भी भर देती है। कहने का मतलब आप डेडिकेशन भी पूरा दिखाते हैं, पर साथ के साथ ये भी दिखाते हैं कि अगर तुमने मुझे कुछ गलत किया, तुमने मुझे धोखा दिया, तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं या छोड़ूंगी नहीं। कहने का तात्पर्य, आपके साथ रहने वाला व्यक्ति थोड़ा सा इस बात से डरा डरा रहता है कि ये क्या करेंगे मेरे साथ, आप कुछ करेंगे तो नहीं, पर व्यवहार में ऐसा होता है। इसलिए बोल रहा हूँ कुछ चीज़ों को थोड़ा सा लाइट कीजिए दर्शकों।
शुरुआत में ही रिलेशनशिप की बात इसलिए करी क्योंकि ये कॉम्बिनेशन रिलेशनशिप को लेकर सबसे ज़्यादा प्रभाव डालता है। जैसे परिवार के सदस्यों की बात करते हैं, कर्क लग्न और मेष राशि होने के कारण आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड रहते हैं। हर किसी के लिए वही डेडिकेशन दिखाना चाहते हैं क्योंकि रिलेशनशिप तो सबके साथ होता है। परंतु यहाँ पर एक और बात आती है, आप कभी-कभी बहुत अधिक, बहुत ही अधिक ऐसी स्थितियाँ उत्पन्न कर देते हैं जिसे कहते हैं क्रोध के कारण गलत वाणी का प्रयोग। देखिए दर्शकों, जब बात पर्सनैलिटी की कर रहा हूँ तो पूरी कोशिश करूँगा पॉजिटिव और नेगेटिव बात बताने की। तो नेगेटिव बात पे अगर बुरा लगे तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, और अगर पॉजिटिव बात में भी आपको अच्छा लगे तो भी कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। तो जैसा कि मैं कह रहा था कि क्रोध में कभी-कभी गलत शब्दों का यूज़ कर देते हैं, उससे आपके रिश्तों में तनाव आ जाता है। अच्छा खासा रिश्ता चल रहा होता है, पर आपके इन्हीं शब्दों के कारण आपका वो करीबी व्यक्ति आपके साथ संबंध तोड़ देता है। ये करीबी व्यक्ति कौन हो सकता है? आपके भाई बहन भी हो सकते हैं, और बहुत ही गंभीर अवस्था बताऊं दर्शकों, आपके माता-पिता भी हो सकते हैं। जबकि माता-पिता का दर्जा बिल्कुल अलग होता है, पर कटु वचन तो दिल में चुभ जाते हैं ना। तो इस कारणवश थोड़ा सा अपनी उस गतिविधि को शांत कीजिए। सही मायने में आप ऐसे हो नहीं, गलत हो रहा है, आप गलत तरह से लोगों को शो कर देते हो, आप अपनी उस जोश को कंट्रोल नहीं कर पाते, आप अपने रिश्तों के अंदर कहीं ना कहीं लोगों को ये जज नहीं करवा पाते कि भाई हम आपके साथ सिर्फ प्रेम कर रहे हैं और केयर कर रहे हैं, एक्स्ट्रा कॉशियस हैं। ऑन the contrary सामने वाले को लगता है कि आप उस पर शक कर रहे हैं। हाँ, अगर सामने वाले की कुंडली में बहुत अच्छी काबिलियत होगी तो वो समझ जाएगा, फिर वो आपके अकॉर्डिंग अपने आप को ढाल लेगा, और कहीं ना कहीं आप तो उसके अकॉर्डिंग अपने आप को ढाल ही रहे हैं। तो इसलिए रिश्तों के लिए इन बातों का ध्यान रखना दर्शकों। साथ ही दर्शकों आपको बताना चाहूँगा कि मान लीजिए आप अपने लगन की वीडियो अलग देखना चाहते हैं और राशि की जानकारी बहुत डिटेल में अलग से देखना चाहते हैं, तो हमारी दो प्लेलिस्ट अलग-अलग हैं। एक प्लेलिस्ट जिसमें सभी लगन और लग्नेश से संबंधित जानकारी है, और एक प्लेलिस्ट जो सिर्फ और सिर्फ जन्म की राशि पर ही आधारित है। सभी राशियों की वीडियो है, बहुत सारी जानकारी है उसके अंदर, क्या नहीं करना चाहिए, क्या करना चाहिए, प्रेम संबंध कैसे होते हैं राशि अनुसार, सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए जाएंगे। साथ ही मैंने आपको बताया है ना, लगन और राशि के कॉम्बिनेशन की वीडियो तीसरी प्लेलिस्ट है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। और जब आप अपने और अपनों की वीडियोस को देखें और पसंद आए तो वहाँ तो लाइक करना ही है, इस वीडियो को भी लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना है। अब इसी कॉम्बिनेशन से संबंधित दर्शकों को एक खास बात और बताता हूँ आपको।
वह ये है दर्शकों कि कहीं ना कहीं आप घूमने फिरने के बहुत शौकीन होते हैं, तो इसको करियर से भी जोड़ सकते हैं हम लोग। यानी कर्क लगन और मेष राशि वाले व्यक्ति कहीं ना कहीं चाहें तो बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग से रिलेटेड, ट्रिप से रिलेटेड, अन्य तरह के इसी से कनेक्टेड कार्य कर सकते हैं। कई बार तो मैं करियर के लिए कर्क लगन और मेष राशि होने के कारण आपको यह भी कह देता हूं कि आप कहीं ना कहीं आसमान के रास्ते होने वाले कार्य को भी कर सकते हैं। यह कॉम्बिनेशन आपको एक स्पेस साइंटिस्ट भी बनाता है। यह कॉम्बिनेशन आपकी पढ़ाई को भी ज़िंदगी में आगे लेके चलता है। परंतु ध्यान रखना दर्शकों, कई बार इस कॉम्बिनेशन के कारण आप अपने मन को स्थिर नहीं रख पाते हैं। कहने का तात्पर्य, चीज़ को बीच में छोड़ने की बहुत ज़्यादा ख़राब आदत बन जाती है, तो इसलिए चीज़ों को अंत तक पूरा ज़रूर कीजिए, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन पढ़ाना भी अच्छा चाहता है, करियर भी अच्छा देना चाहता है, रिलेशनशिप भी अच्छा देना चाहता है, लेकिन एक चीज़ आपसे भी मांग लेता है और वह ये है दर्शकों कि कॉन्टिन्यूटी, रेगुलरिटी और थोड़ा सा लोगों के साथ भरोसा बना के रखना, क्योंकि आप कहीं ना कहीं डाउट करते रहते हैं। उसका मैं समझ सकता हूँ, आपने ज़िंदगी में कई बार धोखे खाए हैं, कई बार ऐसी परिस्थितियाँ हुई हैं जिसके कारणवश आपको बीच मझधार में लोगों ने छोड़ दिया, इसलिए आपको एक डर तो बना रहता है। इसलिए आपको नौकरी में भी कई बार ऐसा लगता है, बिना वजह ही लगता है कि कहीं एकदम से आपको निकाल कर बाहर ना कर दें। चिंता मत कीजिए, कर्क लगन और मेष राशि का कॉम्बिनेशन आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगा। साथ ही आपको ये कहूँगा दर्शकों कि आपको स्पिरिचुअलिटी की तरफ भी अपने कदम को बढ़ाना चाहिए, क्योंकि कर्क लगन और मेष राशि का व्यक्ति स्पिरिचुअल बहुत होता है। आप जिस भी धर्म से कनेक्टेड हैं उससे संबंधित जो कार्य करना है, पूजा पाठ करनी है, प्रार्थनाएं करनी है, उसमें भी थोड़ा सा अपने समय लगाइए और कहीं ना कहीं ये चीज़ें आपके मानसिक स्थिति को तो ग्रोथ करेंगी ही, धन संपत्ति में भी लाभ करेंगी, क्योंकि कर्क लगन का व्यक्ति सोच बहुत अच्छी रखता है, क्रिएटिविटी बहुत अच्छी रखता है। अब इसी बात से एक और बात याद आई दर्शकों कि आपके अंदर एक आर्टिस्टिक स्किल होती है जो कर्क लगन और मेष राशि के कारण ईश्वर ने आपको दी है। अपनी उसी आर्टिस्टिक स्किल का इस्तेमाल करते हुए आप लोगों को कहीं ना कहीं कन्विंस कर सकते हैं। बोलने की क्षमता कितनी अच्छी है आपकी, तो क्यों ना उसी क्रिएटिविटी, आर्टिस्टिक नज़रिए से अपने करियर को, अपनी पढ़ाई को, अपनी ज़िंदगी के अंदाज़ को ढाल दिया जाए। सही कहूँ दर्शकों तो थोड़ा बहुत जो आपकी पर्सनैलिटी में एक घबराहट होती है ना, उसको थोड़ा सा रोक के चलिए। वो घबराहट आपके रिलेशनशिप में लोगों को ना पता लगे, ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपके प्रोफेशनल रिलेशनशिप में भी दिक्कतें आ जाएंगी। ये बात मैं व्यापारी वर्ग के लिए भी कह रहा हूँ। और हाँ, एक और बात, आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट से संबंधित भी अलग-अलग तरह के कार्य कर सकते हैं। तो दर्शकों, कर्क लगन और मेष राशि से संबंधित मैंने रिलेशनशिप, करियर, एजुकेशन, प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन की बातें बताई हैं, परंतु इनके साथ-साथ एक और बहुत महत्वपूर्ण बात बताऊंगा, वह यह है दर्शकों कि कभी-कभी आप ना चाहते हुए भी किसी तरह के डिप्रेशन में चले जाते हो। ये ना चाहते हुए मैंने जानबूझ के बोला है दर्शकों, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा सोचते हो, बहुत ही ज़्यादा सोचते हो। थोड़ा सा कूल रहिए, बात मेरी ध्यान रखिए। ये कॉम्बिनेशन बार बार आपको एक गर्म दिमाग की तरफ ले जाता है। बहुत ज़्यादा हार्मोनल इन्फेक्शन इस तरह के दिखाता है बॉडी के अंदर, जिसके कारणवश आपके दिमाग पर बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। कंट्रोल कीजिए, ईश्वर ने दिमाग बहुत अच्छा दिया है आपको, सिर्फ उसको संतुलन में लेके चलना है। जितना बैलेंस कर लोगे ना, ये कॉम्बिनेशन आपके जोश से आपके रिजल्ट्स को बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा पॉजिटिव कर देगा। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चलते रहना है, बातें अधूरी नहीं छोड़नी है। इसीलिए सिर्फ काम की बात ही बता रहा हूँ, जो कर्क लगन और मेष राशि के कॉम्बिनेशन के व्यक्ति को ध्यान रखना चाहिए। तो दर्शकों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और कोई टॉपिक इस पे अलग से भी जानना चाहते हैं तो ज़रूर बताइएगा। इसी कॉम्बिनेशन के लिए या अलग-अलग वीडियोस लेकर आऊँगा आपके लिए। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।